Hello everyone, welcome back to Magnet Brains. My name is C.S. Payal Popoli और अब इस वीडियो में हम पढ़ने चारहे हैं about marketing cooperative societies. As in my previous video, हम लोगों ने बात की credit housing cooperative society क्या होता है? Housing cooperative society क्या होता है? तो यहाँ पर हम बात करेंगे marketing cooperative society. As the name suggests, marketing मतलब क्या? किसी समान को बिक्वाने वाली वो तरीका, वो टेक्नीक? रिलेड़ कुछ है. एक example के वे मैं समझते हैं. से हमारे market में ऐसा तो है नहीं कि हर एक producer बहुत ही बड़े लेवल पर function करता है. फ़र से हम बोले हर कोई reliance के equal scale पर function कर रहा है. बहुत सारे चोटे मोटे brands पर आते रहते हैं, चोटे चोटे प्रेडूसर्स भी आते रहते हैं, जो अभी उन्होंने company start की है, या फिर बहुत ही छोटे लेवल पर function करते हैं. तो उनी producers से related ये concept है, ये बोलते हैं कि जब वो बाहर marketing करने जाते हैं, as you can see, यहाँ पर हमने holding बनाई हैं, जो अपनको usually रोच पे देखने के लिए मिल चाती है, या sometimes हम TV में advertisement देखते हैं, sometimes हम रेडियो में सुनते हैं किसी चीज़ की advertisement, तो it's about that. क्या वो ऐसे ही free of cost हो जाती है? The answer is obviously no. आपको उसके लिए बहुती बड़ा amount pay करना पड़ता है, जैसे ऐसे मानिए, एक छोटी से hoarding के लिए आपको एक लाख रुपए देना पड़ रहे हैं. अब क्या small producers जो मुश्किल से अपना raw material ही खरीद पाते हैं, वो marketing पे इतना खर् पाएंगे. With that, warehouse में रखने वाला, transportation वाला cost, क्या वही सारा बयर कर पाएंगे क्या? तो उनके लिए बहुत ही difficult हो जाती है ऐसे सिनारियो क्यों? क्योंकि उनके पास इतने resources नहीं होते हैं, जितना उनका खर्चा हो जाता है. तो उस time पे वो advertisement afford नहीं कर पाते हैं. अब advertisement नहीं होगी, वो बिकेगा कैसे? जो दिखता है वही तो बिकता है, right? तो जो दिखेगा ही नहीं, वो बिकेगा कैसे? तो यहाँ पे यह बहुत confusion में आ जाते हैं कि क्या करें? Exactly क्या करना चाहिए, जिससे इनका product क्या हो पाए, market में easily बिक पाए? तो इन्होंने एक अलग त society form की, जिसको यह बोलते है, marketing cooperative society, मतलब एक ऐसी society जिसमें लोग मिलके क्या करते हैं, एक दूसरे का product बिकवाने की कोशिश करते हैं, मतलब instead of आपको individual level पे try करना है, आप यहाँ पे एक group में try कर रहे हैं, यह कोशिश करते हैं कि small producers की help करें, उनके product directly market तक पहुंचाने में अदुदगार हों, as well as उनको warehousing, as well as transportation की facility भी provide करें, मतलब small producers से समान market तक पहुचने में जितने भी resources लगते हैं, जितनी भी requirements लगती हैं, वो सारी यह particular society help करती है small producers को देने के लिए, तो basically यह एक ऐसी society है, जो small producers की products को market तक easily पहुंचाने वाला काम करती है, उसमें promotion भी included हो facility भी included होती है, और उसमें transportation facility भी somewhat included होती है, तो दुबारा से short में समझते हैं, एक ऐसी society जो small producers की मदद करती हैं, उनका product factory से लेके कहां तक पहुंचाने में, market तक पहुंचाने में, in between journey में जितने भी हिस्से आते हैं, वो सारे यह क्या करती हैं, उसको पूरा करने में help करती ह चाहे वो वेराऊसिंगो, चाहे वो transportation हो, या फिर promotional activity हो, that's it for this video, in our upcoming video, we'll be talking about new form of business organization, as we are done with this types of cooperative society, so stay tuned, and if you want notes of this chapter, तो please magnetbrains.com पे जाके आप वो notes ले लिजे, उसका link हम description box में रख देंगे, thank you